नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप कुछ नई फसल कर रहे हो, ककड़ी हो, बैंगन हो, शिमला मिर्च हो, टमाटर हो, मिर्च हो, सादी मिर्च हो, कोई भी फसल कर रहे हो तो उसमें सबसे ज़्यादा महत्व रहता है वैरायटी का। सोयाबीन की फसल हो, मक्के की फसल हो, कोई भी फसल हो, वैरायटी अगर आपने गलत चुन ली तो आपकी जो फसल से जो भी मिलने वाली उपज होती है वो कम मिलने से आपका नुकसान होता है। तो अच्छी उपज पाने के लिए और फसल में खर्च कम रखने के लिए आपको वैरायटी का सही से चुनाव करना बहुत ही ज़रूरी होता है। और यही चुनाव आपको आपके एरिया के हिसाब से आपको किस फसल में किस वैरायटी का चुनाव करना है और कैसे करना है, इसके बारे में आज का ये वीडियो बने होने वाला है। तो भाई इतने बढ़िया विषय के लिए आपका एक लाइक तो बन ही चुका होगा और ज़्यादा देर ना करते हुए मैं हूँ दिवराज और आप देख रहे हो निर्माता। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों, वैरायटी का चुनाव करते वक्त आपको चार points का ध्यान रखना है। तो वो चार points को अगर आपने अच्छे से टैकल कर लिया और उससे मुताबिक आपने वैरायटी का चुनाव कर लिया तो आपकी फसल बहुत अच्छी होने वाली है। तो वो चार पॉइंट कौन से है इसके बारे में अभी हम एक बारी बारी से जान लेते हैं। तो पहला पॉइंट होने वाला है मार्केट research. मार्केट में जाके आपको देखना होगा कि भाई कौन से वाले माल को अच्छा रेट मिलता है। यानी कि क्या होता है, कई एरिया में एक क्वालिटी के हिसाब से जो भी फसल होती है उसको पसंद किया जाता है ग्राहकों के द्वारा, तो उसी को ज़्यादा रेट मिलते हैं। तो ग्राहकों की पसंद पहले अनिवार्य रहती है आपको फसल चुनने से पहले। तो भाई ग्राहकों की पसंद कैसी है, मतलब अगर मिर्च होगी तो तीखी मिर्च चलती है या फीकी मिर्च चलती है, ज़्यादा गहरा हरा रंग ज़्यादा बेचा जाता है उसको ज़्यादा रेट मिलता है, या फिर फीके हरे रंग को ज़्यादा रेट मिलता है। तो ऐसा आपको मार्केट research करना है। टमाटर हुआ तो टमाटर लाल वाला अच्छा चलता है या फिर थोड़ा हरा या लाल वाला अच्छा चलता है, पीले वाला अच्छा चलता है, ये आपको देखना है मार्केट में। हर एक फसल के अनुसार, हर एक हर एक की क्वालिटी के अनुसार मार्केट में कौन सी क्वालिटी को ज़्यादा दाम मिलते हैं, ये आपको मार्केट research करना है। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ऐसा रहता है कि मार्केट research होने के बाद आपको उसमें से मार्केट research में से जिन वैरायटी के ज़्यादा दाम मिलते हैं आपको मार्केट में, ऐसे आपको सात आठ वैरायटी तो चुननी ही चुननी है। वो सात आठ वैरायटी चुनने के बाद जिनको ज़्यादा से ज़्यादा दाम मिलते हैं वो आपको एक कागज़ के ऊपर लिख लेना है। सात आठ वैरायटी का चुनाव करने के बाद आपको दूसरा पॉइंट ध्यान में लेना है कि इन सात आठ वैरायटी का जो एकड़ में आपको जितनी उपज मिलती है आपके ज़मीन के हिसाब से कितना मिलेगा और आइडियल उसकी उपज कितनी है, मतलब विगर वगैरह उसके हिसाब से आपको मैच करना पड़ेगा। वो कैसे करना है आपको बताता हूँ। अगर आपकी ज़मीन हल्की वाली होगी तो हल्की वाली ज़मीन में आपको ज़्यादा विगरस वाली वैरायटी नहीं चाहिए होगी, यानी कि जिसकी ज़्यादा ग्रोथ होती है ऐसी वैरायटी हल्की ज़मीन में अच्छी नहीं चलती। हल्की ज़मीन यानी कि जहाँ पे ज़्यादा एक्सेस ग्रोथ होती है, वेजिटेटिव ग्रोथ ज़्यादा होती है, तो जहाँ पे वेजिटेटिव ग्रोथ ज़्यादा होती है वहाँ पे वैरायटी का चुनाव आपको कम ग्रोथ वाली वैरायटी का चुनाव करना होगा। और जहाँ पे ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं होती, कैलकर सॉइल जैसे, वहाँ पे आपको विगरस वैरायटी का चुनाव करना है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आपको सेकंड पॉइंट में कैसे आपको वैरायटी का चुनाव करना है। अभी सात आठ वैरायटी का आपने मार्केट research के द्वारा अगर आपने चुनाव किया है तो आप सेकंड पॉइंट जब आप टैकल करोगे कि भाई आपकी ज़मीन के अनुसार वैरायटी का कैसे चुनाव करना है, जहाँ पे ग्रोथ कम होती है तो वहाँ पे ज़्यादा ग्रोथ वाली वैरायटी का चुनाव करना है और जहाँ पे ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पे कम ग्रोथ वाली वैरायटी का चुनाव करना है। ऐसा और इससे क्या फ़र्क पड़ता है, इसका जो आउटपुट निकलता है, इसके आप, इसका आउटपुट आपको वज़न में दिखाई देता है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा वज़न मिलता है। तो रेट और वज़न के बारे में हम फुलफिल यहाँ पे क्राइटेरिया कर दिए। तो तीसरा पॉइंट जो रहने वाला है, तीसरा पॉइंट आपके पानी के ऊपर रहने वाला है। देखो भाई, आपके पास पानी के जो भी रिसोर्सेस है अगर वो फुलफिल करते होंगे, मतलब अच्छे आपका पूरा सीज़न अच्छे से निकलता होगा, आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस है कि भाई बारिश ना भी गिरे तब भी मैं ये फसल निकाल सकता हूँ, कोई भी चीज़ आप कर रहे हो तो वो पानी का कॉन्फिडेंस होगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप बागवानी वाली वैरायटी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप में वो कॉन्फिडेंस कम है, आपको लग रहा है कि भाई इस साल अकाल भी पड़ सकता है या फिर पानी की किल्लत भी हो सकती है, तो ऐसी सिचुएशन में कम पानी में सर्वाइव करने वाली वैरायटी का भी आप चुनाव कर सकते हो। तो ये थर्ड पॉइंट रहेगा कि भाई पानी के ऊपर आपको फोकस देना है, किन वैरायटी को पानी ज़्यादा लगता है और किन वैरायटी को कम पानी में भी वो ठीक ठाक उपज दे देती है। यहाँ पे आपको एक बात नोटिस करनी है कि भाई बागवानी वाली जो फसलें होती है, जो वैरायटी होती है, वो पानी भी ज़्यादा खींचती है और उपज भी ज़्यादा देती है, और जो कम पानी में सर्वाइव करती है जो भी वैरायटी, वो कम पानी में ठीक ठाक तो उपज देती है, लेकिन बागवानी जैसी उपज उसमें नहीं आती। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ये हो गया आपका तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट आपको क्या करना है कि ये आपने अगर देखो भाई तीनों पॉइंट के हिसाब से अगर आपके पास तीन से चार वैरायटी अगर बचती है तो तीन से चार वैरायटी में भी आपको एक वैरायटी अगर चुननी होगी तो आपका अंतिम वाली जो प्रायोरिटी है वो दे सकते हो आपके इंसेक्ट और डिसीज़ प्रेशर वाली वैरायटीज़ को, मतलब जिसमें एक रेजिस्टेंस ज़्यादा है, जिसमें मजबूती ज़्यादा है, ऐसी वैरायटी को आप अपने खेत में फसल में चुन सकते हो। मतलब ऐसी, मतलब उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूँ, अगर टमाटर कर रहे हो या फिर मिर्च कर रहे हो, टमाटर मिर्च हो गया तो इसमें अगर आप अपने तीनों क्राइटेरिया कंप्लीट कर लिए और चौथे क्राइटेरिया में हमने बताया कि भाई रेजिस्टेंस अच्छा होना चाहिए, जो जल्द से जल्द रोगों के प्रति उसको ऊपर रोग नहीं आना चाहिए और कीटक नहीं आने चाहिए। तो ऐसी अगर वैरायटी का चुनाव करते हो तो ये चारों क्राइटेरिया जिस वैरायटी में एकदम बेस्ट ठीक ठाक से बैठते हैं, आपका मैंने पहले बताया मार्केट research, सेकंड आपका बताया मैंने आपको बताया ज़मीन के हिसाब से चुनाव, तीसरा पानी के हिसाब से चुनाव और चौथा रोग और कीटकों के प्रति सहनशील कौन कौन सी वैरायटी है, रेजिस्टेंस किस में ज़्यादा है। इन चारों पॉइंट के अनुसार आप किसी भी फसल में वैरायटी का चुनाव करते हो तो आपको आपकी बेस्ट वैरायटी आपके हाथ में होगी। तो अभी खास बात भी बाकी है, खास बात में वैरायटी के ऊपर एक और भी अच्छी बात आपको बताने वाले हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है भाई लाइक कर दो। आप मोटिवेशन कम करते हो दोस्तों, तो भाई मोटिवेशन मुझे मोटिवेट करने के लिए इन वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके मुझे मोटिवेट करके हर रोज़ वीडियो भी पा सकते हो। और जिन्होंने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भाई साहब, तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों आज की खास बात में हम आपको ये बताने वाले कि आप किसी से भी गाइडेंस लेते हो, मतलब किसी दोस्त से पूछते हो, मुझसे पूछते हो, किसी बगल वाले किसान से पूछते हो कि भाई कौन सी वाली वैरायटी अच्छी है, ना तो आप अपनी खुद की ज़मीन देखते हो, ना कि पानी की क्षमता देखते हो, ना ही मार्केट research करते हो। सिर्फ उसने बोला इसलिए मैं लगा रहा हूँ, इसकी क्वालिटी अच्छी है, लेकिन उस क्वालिटी को क्या रेट है उससे कोई लेना देना नहीं होता है। तो इन बातों को अगर इन ये जो चार पॉइंट मैंने बताए, इन बातों को अगर आप दुर्लक्षित करके आप वैरायटी का चुनाव करते हो तो भाई आपका नुकसान तय होता है। तो आपको आपकी ज़मीन के हिसाब से तय करना है कौन सी वैरायटी करनी है, कौन सी वैरायटी नहीं करनी है। थोड़ा सा मेहनत अगर फसल लगाने से पहले मार्केट research के द्वारा अगर आप करोगे तो आपके जो आने वाले जो चार महीने होते हैं, पाँच महीने होते हैं, जो भी फसल को लगने वाले होने होते हैं, तो वो बहुत ही अच्छे कट जाएंगे और आपका मुनाफा भी वहाँ पे श्योर हो जाता है। एश्योरेंस उसमें ही आपको मिल जाता है कि भाई आपका मुनाफा तय है। तो ऐसे ही बहुत ही अच्छे और बढ़िया जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए जल्द से जल्द सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। भाई 2000 लाइक का टारगेट है, कंप्लीट कर दो और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।